प्रिय मित्रों, आज मैं आपको रिवर फ्रंट की सैर के बाद रिवर फ्रंट पार्क में ले चलता हूँ, जो अहमदाबाद शहर का एक बहुत ही रमणीय उद्यान है। मित्रों, अहमदाबाद शहर के तीसरे video में आपका स्वागत है। कृपया video को पूरा देखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें। शैक्षणिक क्षेत्र में यह गोल्ड मेडल अवार्ड मुझे जनवरी 23 में प्राप्त हुआ। अब सुबह के नौ बजने वाले हैं। हम लोग प्रवेश टिकट के लिए रिवर फ्रंट पार्क के प्रवेश द्वार पर आ गए हैं। यह टिकट दर है। दिव्यांग तथा पाँच वर्ष से छोटे बच्चे के लिए प्रवेश फ्री है। स्कूल ट्रिप के लिए एक रुपया, वरिष्ठ नागरिक के लिए पाँच रुपया, बारह वर्ष से ऊपर के लिए दस रुपया। Sabarmati नदी का मनमोहक दृश्य देखिए, पक्षियों के कलरव का आनंद लीजिए। यह सात बजे सुबह का दृश्य है, क्योंकि हम लोग पार्क में सात बजे पहुँच गए थे। आठ बजे बाहर आ गए, पुनः नौ बजे टिकट लेकर अंदर गए। लोग भ्रमण करते दिखाई दे रहे हैं। सूरज भी क्षितिज के ऊपर आ गया है। सुनहरे बादलों को देखिए। प्रवेश द्वार के पास ही एक सूर्य घड़ी है। दिल्ली में यमुना किनारे एक सूर्य घड़ी पर मेरा एक video है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। व्यायाम के लिए इस उद्यान में दो तरह की व्यवस्थाएँ हैं। एक व्यवस्था बड़े व्यक्तियों के लिए है, जिसमें सभी प्रकार के व्यायाम किए जा सकते हैं। दूसरी व्यवस्था पाँच से बारह वर्ष तक के बच्चों के लिए है, जिस पर वे अपने अभिभावक के संरक्षण में व्यायाम तथा मनोरंजन करते हैं। अभी सुबह का समय है, इसलिए अभी भीड़ नहीं है, अन्यथा दोपहर दो बजे के बाद यहाँ अच्छी खासी भीड़ रहती है। यह स्वस्थ मनोरंजन का एक उत्कृष्ट साधन है। अब आप मधुर संगीत के साथ पार्क का सुंदर, मनमोहक, मनोहारी एवं फूलों से भरा दृश्य देखिए।
पार्क में चरखा की एक बड़ी प्रतिकृति रखी हुई है, जो भारत की शांति, अहिंसा तथा आत्मनिर्भरता को दर्शाती है। महात्मा गांधी ने इसे लोगों का कपड़े की कताई और बुनाई के द्वारा आत्मनिर्भर बनने के लिए अपनाया। इस लेख में चरखा का विशेष वर्णन है। आप इस वीडियो को रोककर उसे पढ़ सकते हैं। अब आप इस रिवर फ्रंट पार्क का 360 डिग्री व्यू देखिए। यह पार्क हरे घास से भरा हुआ है। घास खराब न हो जाए इसके लिए भ्रमण पथ बना हुआ है। विभिन्न प्रकार के बड़े बड़े पेड़ लगे हुए हैं। इस प्रकार रिवर फ्रंट पार्क की यात्रा समाप्त हुई। मुझे यूट्यूब पर फॉलो करते रहिए। आगे अगले वीडियो में मैं आपको बापू के विश्व प्रसिद्ध Sabarmati आश्रम ले चलूँगा, जहाँ से बापू ने भारत की स्वाधीनता के लिए आंदोलन किया था। जिन मित्रों ने अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे अनुरोध है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरे वीडियो को पूरा देखें, YouTube प्लेटफॉर्म पर लाइक करें, शेयर करें तथा घंटी को दबाएं। यह Sabarmati आश्रम के मुख्य द्वार के पास का दृश्य है। इस Sabarmati आश्रम की यात्रा मैं आपको अगले वीडियो में कराऊंगा। हमेशा की तरह योग और व्यायाम करते रहें और खुश रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।